Hi friends, this is Maxtor here. ये जो वीडियो है ये कल की वीडियो का एक्सटेंशन है गाइस। जैसे मैंने कल वीडियो बनाया था पबजी बैन के ऊपर में, ओके। तो देखिए आज के दिन ये ये वाला मैसेज तो आपको आ ही गया होगा सबको। अब ये मैसेज का मतलब ये है कि पबजी भी जानता है एग्जैक्टली INDIA में क्या चल रहा है। प्राइवेसी पॉलिसी जो है INDIA के लिए स्पेशली अपडेट किया है, ओके। तो ये हम लोगों के लिए थोड़ा रिलीफ है। ये कह सकते हैं कि अगर प्राइवेसी पॉलिसी में अगर कुछ इन्होंने चेंजेस लिया है तो I am sure कि ये कुछ इसी के रिगार्डिंग होगा कि INDIA उन्हीं ऐप्स को बैन कर रहा है जो प्राइवेसी थ्रेट्स है, जो अपना इंफॉर्मेशन शेयर करता है बाहर अदर कंट्रीज। तो फ्रेंड जैसे कि अभी जितने ये ऐप्स के नाम थे जिसमें पबजी का भी नाम आ रहा था, जो रिव्यू के लिए डाला गया था, मतलब ये चांसेस थे कि पबजी भी बैन हो सकता है, तो इसके कारण पबजी ने तुरंत स्टेप लेके ये वाला अपडेट दिया। तो लेट्स सी गाइस कि इसमें क्या एग्जैक्टली है। एंड मैंने कुछ चीज़ें जो नोट की है जो हम पबजी प्लेयर्स के लिए थोड़ा सा रिलीफ है, तो ये कुछ पॉइंट्स है जो शायद अभी अपडेट किया है। I let you know guys. ये रहा, आगे आपको दिखाता हूँ, ठीक है
गाइस। ये रहा लेफ्ट में नीचे में, एकदम बॉटम नीचे में प्राइवेसी पॉलिसी, ओके। इसमें कुछ चीज़ें मैं दिखाना चाहूँगा। अच्छा ये देखिए, ये जो लिखा हुआ है where do we process your information, our servers are located in India in case of users located in India only. मतलब क्या है, ये क्लियरली बता रहा है कि सर्वर हमारा INDIA में है, तो हम लोग कोई इंफॉर्मेशन जो होता है वो we make sure कि सर्वर से रिगार्डिंग है, INDIA में ही रहे। और कुछ और भी दिखाता हूँ मैं आपको। अब आई सपोज ये अभी के अपडेट में ही आया हुआ है, ओके। अब ये देखिए, India sharing of your personal information where we permit any third parties to collect and use your personal information, we shall take reasonable measures to ensure that the third parties do not further disclose the personal information. Guys ये स्पेसिफिकली INDIA के लिए इन्होंने uh, अलग से लिखा हुआ है। तो दिस शोज़ की पबजी भी कंसर्न है, ये जो चीज़ें आज चल रही है पबजी बैन इन INDIA, तो इससे हमें एटलीस्ट इतना तो क्लियर हो गया कि प्राइवेसी को लेके पबजी क्लियर है INDIA के टर्म्स को लेकर। तो रेस्ट एश्योर्ड देखते हैं आगे क्या होता है। I am bit assured कि शायद बैन ना हो, अगर होता भी है तो तुरंत वापस आ जाएगा, ठीक है। तो यही छोटी चीज़ तुमसे शेयर करना था, इसलिए वीडियो बनाया। So bye bye.